ओके अलो फ्रेंट कैसे हो आप सब में विसी और आप देख रहें बोंट्वी इन्विस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में जो अमारा निप्टी एंड बैंक निप्टी है वो अगले अपते क्या इसकी रेंज रहे सकते हैं कहां इसके सपोर्ट होंगे कहां इसके रेजिस् से जरूर दबा दिजिए जिसको आपको अमारी नौटिफेक्शन सबसे पहले मिल जाए अब हम आ चुके हैं निप्टी के ओप्शन चैन एनालिसिस के उपर यह जो हमारा एनालिसिस होगा वो नेक्स्ट विक के लिए होगा तो आपको इसमें देखना पड़ेगा कहां आप के सपोर्ट होंगे कहां आपके रजिस्टरंस होंगे तो पहले हम सपोर्ट की बात कर लेते हैं तो हम सपोर्ट के लिए क्या करेंगे पूट सैट देखेंगे तो यह हमारा पूट सैट वाला पार्ट है तो हम पूट सैट देख रहे तो सबसे ज़्यादा आपको वाई बिल दूसरा सपूर्ड होगा होगा T handout का सब्सक्राइब कर देखेंगे तो आपको दूसरा रजिस्टंस दीख रहा है ग्यारा आजार पे लेकिन हम क्या है कि इतनी जादा अपर की साइट रेंज लेके नहीं जाएंगे फिर भी आपके एक माइंड में रखो कि 10,500 पहला रजिस्टंस है और 11,000 दूसरा रजिस्टंस है अगर यह 10,500 के उपर निकल जाता है तो में नेक्स्ट विक के लिए जो अपना मार्केट है वो 10,600-700 मैक्सिमम अपसट देख रहा हूं लेकिन यह कब है जब मार्केट नॉर्मल हो मार्केट में कोई न्यूज ना हो तब तो यह हो गया आपका सपूट इन रजिस्टंस ऑप्सन चेन एनालिस से अभी ह कर लेवल वहां आपको एक अच्छा चेंज हूँ आइद दिख रहा है बाद मैं हम क्या की कोल सट देखे कि का इसे तो उल्टा भूरह रहे है कान लोंग बिल्डप ओर तो वह एक बार देख लेते तो जब जब आप put set देखते हुँ तो वहाँ आपको salt build up देखता हुआ देख रहा है और जब आप cold set देख रहे हों तो 10,700 तक आपको क्या कि long C होता हुआ देख रहे है और उसके बाद आपको salt build up होता हुआ देख रहा है तो in simple आपका जो यह long build up और salt build up से एक idea मिलता है तो वो idea मिलत data के उपर तो यहां put site से support find करने की courses करेंगे call site से resistance find करने की courses करेंगे तो जब हम put site देख रहें तो जो हमारा पहला support आ रहा है वो आ रहा है 21,000 के level पे आप देखो यहां सबसे ज्यादा why build up दीख रही है उसके बात की बात करें तो 20,500 पे आपको why build up दीख रही है तो यह होगे दो आपके support कौन-कौन से 21,000 और 20,500 अभी हम resistance की बात करें मतलब call site देखते हैं तो जब call site देखते हैं तो सबसे ज्यादा why build up हमें 22,000 पे दीख रहे हैं उसके बाद आपको 22,500 पे दीख रहे हैं और उसके बाद आपको 21,500 पे दीख रहे हैं अगर हम support की बात करें तो पहला आपका support होगा 21,000 का level और उसके बात का support होगा 20,500 का level अगर हम resistance की बात करें तो 21,500 आपका पहला resistance रहे सकता है और जो main and important level होगा वो 22,000 का resistance होगा तो ये होगे supported resistance एक बार क्या है कि हम उसके OI build-up भी देख लेते हैं तो जब हम OI build-up देखते हैं तो उसमें आपको put set short build-up होता हुआ दीख रहा है और cold set long build-up होता हुआ दीख रहा है अगर हम जो इसमें data की बात करें कि change in हुआ है तो change in हुआ है Friday को आपको सबसे ज़्यादा 21,000 पे दीख रहा है और उसके बात क्या है कि 22,500 पे दीख रहा है लेकिन वो थोड़ा दूर की बात है तो जो आपका change in हुआ है फ्राइडे के दिन वो 21,000 के लेवल पे सबसे ज़्यादा हुआ है तो यह होगे आपके nipty और bank nipty के option chain analysis अभी हम चार्ट पे देखते हैं कि technical कौन से इसके support होंगे कौन से इसके resistance होंगे और बात में हम देखेंगे कि कौन सी range में nipty और bank nipty आ चुके nipty के चार्ट के ऊपर तो इधर हम देखेंगे कौन से इसके टेक्निकल सपोर्ट होंगे कौन से इसके resistance होंगे तो पहले हम support की बात करें तो जो हमारा पहला support होगा वो 10,000 का level होगा यह जो 10,000 का level है उसको में क्यों support लेके जा रहा हूँ क्योंकि आप जब option chain में भी देख रहे थे 10,000 के level पे एक अच्छी खासी OI build up देखने को मिली थे इसलिए मैं इसको support की ओर लेके जा रहा हूँ यह हमारा पहला support होगा अगर यह इसको भी break करके नीचे चला जाता है तो जो हमारा दूसरा support होगा वो होगा 9830 का level इसको में क्यों लिया है तो आप द shift करोगे छोटे time frame पे shift करोगे तब आपको यह proper देखेगा तो जो 9830 का level है वो हमारा दूसरा support होगा अगर यह दोनों को break करके market नीचे चला जाता है तो जो हमारा next week के लिए आखरी support होगा वो होगा 9700 का level थोड़ा अपर है 9726 है लेकिन मैं approximately 9700 लेके जा रहा हूँ तो जो ह हमारा आखरी support होगा वो 9700 का level होगा अगर यह market इसके भी नीचे चला जाता है तो मेरे को लगता है कि थोड़ा बहुत ही downside आ गया तो हम क्या है कि यह candle की low को देखेंगे लेकिन क्या है कि मेरे को नहीं लगता है कि next week में आपको 9700 break होता हुआ देखे लेकिन अगर कोई बड next week के लिए है अभी हम resistance की बात करें तो जो हमारा पहला resistance होगा यह candle का high होगा जो आ रहा है 10,330 के आसपास तो इसको मैं अपना पहला resistance मानूंगा अगर market इधर जाके कोई downside signal देता है तब आप इसमें selling side आ सकते हो लेकिन proper downside मिलनी चाहिए अगर यह इसको भी break करके ऊपर चल हमारा दूसरा resistance है अगर यह इसको भी break करके ऊपर चला गए तो जो हमारा आखरी resistance होगा वो 10,500 का level होगा अभी 10,500 का level मैंने क्यों लिया तो जब आप option chain analysis में देख रहे थे वहाँ 10,500 पे एक अच्छी खासी UI build-up दीख रही थी इसलिए मैं इसको क्या है कि resistance की और लेके ज तो यह हो गए हमारे तीन resistance पहला resistance होगा वो 10,330 का level होगा अगर यह उसको भी break कर देता है तो जो हमारा दूसरा resistance होगा वो 10,425 का level होगा अगर यह इसको भी break कर देता है आपका निप्टी तो जो हमारा final resistance होगा वो 10,500 का होगा अभी हम बात कर ले कि यह जो 10,425 का level है वो मैंने कहां से लिया तो जब आप इसमें फीबोनाची लेवल्स लगाते हो तो वहाँ आपको 0.61 का वो लेवल मिल रहा है तो आप इसको क्या है कि एक resistance की तरह लेके जा सकते हो तो पहले हम फीबोनाची अल्रेडी मैंने लगा दिया है सो देख लेते कहां से कहां है मैंने ड्रोग किया है तो यह हमारा high है और यह हमारा low point लिया है तो जब आप इसको यह से ड्रोग करोगे तो आपको देखने को मिल रहा है कि 61.80 के लेवल पे आपका जो लेवल आ रहा है 10,425 का तो यह 61 एक क्या है कि फिबुनाची रेशियो में एक अच्छा सा क्या है कि रेशियो होता है कि जहां से market reverse होने के chances होते है तो इसलिए हमें इसको लेके गया हूँ तो 10,425 का लेवल है अगर वहां से आपको कोई downside देखने को मिले तो आप selling side के लिए entry ले सकते हो लेकिन proper अपर downside मिलनी चाहिए तो यह हो गए हमारे Nifty के support in resistance अभी हम Nifty की बात कर लेते कौन सी range में यह आपका Nifty next week movement कर सकता है तो जो range होगी मेरे इसाब से में बोलूँगा कि यह range में आपका Nifty एक्सपैटी तक उपर नीचे हो सकता है तो वह range होगी आपकी 9700 से लेके 10500 तक यह हो गया आपका Nifty का option chain analysis एन इसके support in resistance और दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe जरूर कर लिजे क्योंकि हम ऐसे वीडियो हरोज हर दिन लेते आते अभी हम देख लेते हैं कि bank Nifty में आपको कौन से technical support and resistance देखने को मिल सकते हैं तो अभी हम आ चुके bank Nifty के chart के उपर तो पहले हम इसमें support देख लेते हैं बात में हम resistance की बात करते हैं तो जो हमारा पहला support होगा यह दो candle का low जो एक साथ में यहां रहा है वो होगा जो आ रहा है 19,988 लेकिन हम इसको 20,000 का level मानेंगे तो जो आपका पहला support होगा वो 20,000 का level होगा अगर यह इसको भी break करके नीचे चला जाता है तो जो हमारा main and important support होगा next week के लिए वो होगा 19,500 का level जो यह दो candle का low आ रहा है अगर हम bank nifty में resistance के बात करें तो जो हमारा पहला resistance होगा यह last high होगा जो यहां बनाया था इसने जो आ रहा है 21,800 के उपर अगर यह इसको भी break करके उपर चला गया तो जो हमारा दूसरा resistance होगा वो 22,000 का level होगा और 22,000 का level आपने देखा था कि bank nifty में oi build-up पी सबसे ज़्यादा था तो मैं क्या करूंगा next week कि यह जो जोन होगा 21,800 से लेके 22,000 तक वहां में कोई भी buying नहीं करने वाला वहां में only selling opportunity देखूंगा अगर मेरे को कोई proper selling opportunity मिलती है तब ही मैं sell करूंगा यह आपको एक plan के साथ लेके जाना पड़ता है क्योंकि यह 200 point का gap है और normally आप अभी देख रहे हो कि 200 point का gap आपको normal है उपर नीचे होई जाता है तो आप क्या करोगे कि यह range में जो आएगा 21,800 से लेके 22,000 तक वहां buying नहीं करोगे वहां अपना selling opportunity देखो अगर proper selling opportunity मिलती है तब आप selling के लिए जाओ लेकिन वहां buying हो सके उतना ignore करो अगर आपको buying करने तो यह zone proper breakout हो जाए उसके बादी कर सकते हो तो जो हमारा bank निप्टी है उसमें कौन से support होंगे कौन से resistance होंगे तो support की बात कर लेते हैं तो 19,980 का लेवल है मतलब 20,000 का जो लेवल हो हमारा पहला support होगा उसके बात की बात करें तो 19,500 का हमारा दूसरा support होगा resistance की बात करें तो मैं इसको zone की तरह लेके जा रहा हूँ 21,800 से लेके 22,000 का जो zone है वहाँ आपको resistance देखने को मिल सकता है तो उसी zone में हम क्या है कि selling side opportunity ढूंडेंगे buying side opportunity नहीं catch up करेंगे तो यह था आपका bank nipty में support and resistance अगर हम bank nipty की बात करें next week कौन सी range में यह रह सकता है तो मेरे इसाब से next week आपका bank nipty 22,000 के level से 19,800 की range में रह सकता है तो यह होगे आपकी next week की range bank nipty में तो इस वीडियो में हमने देखा कौन सी range में nipty ट्रेड कर सकता है कौन सी range में bank nipty ट्रेड कर सकता है अगर यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा तो प्लीज यारो like comment and subscribe कर दिया किजिए आप like comment करोगे तभी तो में motivation मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे ले कहेंगे तो please like comment and subscribe कर देना चलिए मिलते अपने next वीडियो में तब तक के लिए टटा